शहर के पुराने कोने में स्थित game zone अब केवल कहानियों का हिस्सा बनकर रह गया था। ये कैफे कभी युवाओं का पसंदीदा स्थान था, जहां लोग घंटों गेम खेला करते थे। लेकिन एक रात कुछ ऐसा हुआ जिसने इस जगह को हमेशा के लिए रहस्यमय और खौफनाक बना दिया। कहानी शुरू होती है एक लड़के से, जिसने इस कैफे में एक अजीब सा वीडियो गेम खेला। अगले दिन वह लड़का गायब हो गया। जब पुलिस ने जांच की तो कैफे में कुछ भी संदिग्ध नहीं मिला। लेकिन धीरे धीरे लोग इस जगह से डरने लगे। आसपास के लोगों ने दावा किया कि रात के समय वहां से चीखने चिल्लाने की आवाजें आती हैं। अमन एक गेमर था, वह इन बातों पर यकीन नहीं करता था। वह नई नई चुनौतियों को स्वीकार करने और मुश्किल गेम्स जीतने के लिए मशहूर था। जब उसने game zone और उसके रहस्यमयी गेम के बारे में सुना तो उसकी उत्सुकता बढ़ गई। उसके दोस्तों ने उसे इस गेम से दूर रहने की चेतावनी दी। उन्होंने लोग वहां गए, लेकिन कभी लौटकर नहीं आए। अगर तुम्हें अपनी जान प्यारी है तो भूल जाओ ये सब। लेकिन अमन जिद्दी था। उसे यकीन था कि ये सब अफवाहें हैं। उसने ठान लिया कि वह न केवल इस गेम को खेलेगा, इसे जीत कर दिखाएगा। ठंडी और अंधेरी रात को अमन game zone पहुंचा। कैफे का दरवाजा खड़खड़ाते हुए खुला। अंदर घुसते ही एक पुरानी जर्जर जगह नजर आई। हर तरफ धूल और जाले थे। टूटी हुई कुर्सियां और धूल से ढके हुए कंप्यूटर जगह जगह बिखरे हुए थे। लेकिन कमरे के कोने में एक कंप्यूटर चमक रहा था। उसकी स्क्रीन पर अजीब सी चमक थी। जैसे ही अमन करीब पहुंचा, स्क्रीन पर शब्द उभरे।
खेल शुरू करें।
अमन ने हल्की मुस्कान के साथ कुर्सी खींची और बैठ गया। उसने खुद को समझाया कि यह सिर्फ एक गेम है। उसने स्टार्ट बटन दबाया। स्क्रीन पर एक गेम लोड हुआ। गेम का नाम था डेड प्ले। इसमें खिलाड़ी को एक भूतिया घर से बाहर निकलने का रास्ता खोजना था। गेम के ग्राफिक्स असली से भी ज्यादा असली लग रहे थे। शुरुआत में सब कुछ सामान्य था। अमन ने घर के अंदर घूमना शुरू किया, लेकिन जैसे जैसे वह आगे बढ़ा, गेम और असलियत के बीच का फर्क मिटने लगा। गेम में जो आवाजें आती थीं, वही आवाजें कैफे में भी सुनाई देने लगीं। गेम में जो परछाई दिखती थी, वही परछाई उसके आसपास मंडराने लगी। और सबसे डरावना, गेम में जो भूत नजर आता, वही भूत उसे कैफे के अंधेरे कोनों में झांकता दिख। अमन को पहली बार एहसास हुआ कि यह सिर्फ एक गेम नहीं, बल्कि कुछ बहुत बड़ा और खतरनाक था। अमन ने जैसे तैसे गेम खेलना जारी रखा। अब उसके सामने एक और चुनौती आई। गेम में लिखा था,
अगर तुम अगले चरण में हार गए तो तुम इस खेल का हिस्सा बन जाओगे।
अमन घबरा गया। उसने कंप्यूटर बंद करने की कोशिश की, लेकिन उसका माउस और कीबोर्ड काम करना बंद कर चुके थे। स्क्रीन पर भूतिया आवाजें गूंजने लगीं।
तुमने खेल शुरू किया है।
अब इसे खत्म किए बिना वापस नहीं जा सकते।
अमन को समझ नहीं आ रहा था कि क्या करे। उसका दिल जोर जोर से धड़क रहा था। उसने गेम में आगे बढ़ने का फैसला किया। गेम का अगला चरण और भी डरावना था। अमन अब एक अंधेरी सुरंग में था। सुरंग के दोनों तरफ दीवारों पर खून से लिखे हुए संदेश।
यहां से कोई नहीं बचता।
अमन ने देखा कि उसके सामने एक दरवाजा था। जैसे ही उसने दरवाजे को खोला, एक भूतिया स्त्री उसके सामने आ गई। उसकी आंखें लाल थीं, बाल बिखरे हुए और उसका चेहरा डरावनी थी। उसने डरावनी आवाज में कहा,
तुम मेरी जगह लेने आए हो, अब तुम भी यहीं रहो।
अमन ने डर के मारे पीछे हटने की कोशिश की, लेकिन वह पीछे नहीं जा सकता था। स्क्रीन पर लिखा,
आगे बढ़ो या खत्म हो जाओ।
आखिरकार अमन गेम के आखिरी चरण पर पहुंचा। स्क्रीन पर लिखा था,
अपनी आत्मा दांव पर लगाओ और खेल खत्म करो।
अमन को अब समझ आ गया था कि यह कोई साधारण गेम नहीं, बल्कि आत्माओं को फंसाने का एक जाल था। लेकिन वह डरते हुए भी हार मानने को तैयार नहीं था। उसने हिम्मत जुटाई और गेम खत्म करने का प्रयास किया, लेकिन जैसे ही उसने एंटर बटन दबाया, स्क्रीन से कई हाथ बाहर निकले और उसे कंप्यूटर के अंदर खींचने लगे। अमन ने चिल्लाकर मदद मांगी, लेकिन उसकी आवाज सिर्फ कमरे में गूंज कर रह गई। अगली सुबह अमन का कोई पता नहीं चला। उसके दोस्तों ने game zone जाकर उसे खोजने की कोशिश की। उन्होंने देखा कि कंप्यूटर चालू था और स्क्रीन पर लिखा था,
एक और खिलाड़ी तैयार है, क्या तुम खेलने की हिम्मत करोगे?
आज भी लोग game zone के पास जाने से कतराते हैं। जो भी वहां गया वह कभी वापस नहीं आया। कहते हैं, जो लोग उस गेम को खेलते हैं वे हमेशा के लिए उसका हिस्सा बन जाते हैं।
क्या आप उस रहस्यमयी गेम को खेलने की हिम्मत करेंगे?
आपको ये स्टोरी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब कीजिएगा ताकि नई आने वाली स्टोरी को आप नोटिफिकेशन पा सकें।
Thank you for watching.